इस बार Mukteshwar घूमने का कार्यक्रम बनाया गया। प्लान था कि Lucknow से सीधे एक दिन में Bhimtal रुकते हुए दूसरे दिन Mukteshwar को प्रस्थान किया जाए। प्लान के मुताबिक सारी तैयारी की गई। सभी सामान, कपड़े आदि पैक कर सुबह छः बजे Lucknow से Bhimtal की ओर हम निकल पड़े। Bhimtal जाने के लिए Lucknow से दो रास्ते हैं या तीन रास्ते हैं। या तो Lucknow से हरदोई, फिर बरेली और किच्छा होते हुए हल्द्वानी Bhimtal, या फिर Lucknow से सीतापुर, शाहजहाँपुर, बरेली होते हुए हल्द्वानी Bhimtal. और एक तीसरा रास्ता भी है जिसमें आप Lucknow से सीतापुर, पीलीभीत, खटीमा होते हुए हल्द्वानी जा सकते हैं। यह चोरगलिया का रास्ता बोलते हैं इसको। तो इन रास्तों को पार करते हुए हम पहले दिन Bhimtal में रुके। Bhimtal में एक होटल में रुके, होटल लेक व्यू इन में। उसके बाद दूसरे दिन Mukteshwar की तरफ प्रस्थान कर गए। रास्ते में मौज मस्ती करते हुए कई जगह पर रुके। एक जगह पर जब हम Bhimtal से Mukteshwar को जा रहे थे तो ये वीडियो बनाया हमने। ये थोड़ी सी फोटोग्राफी की रोड में। भवाली Bhimtal हल्द्वानी हल्द्वानी मार्ग में ये रोड है, ये जगह है। उसके बाद Mukteshwar पहुंचने के बाद हमने वहाँ पर एक के एम वी एन कुमाऊँ विकास निगम का होटल एक किया, जिसको जिसमें सारी सुविधाएँ उपलब्ध थी। Bhimtal जाने के लिए Bhimtal से पदमपुरी, धारी मार्केट, धानाचूली होते हुए हम के M V N tourist rest house Mukteshwar पहुँचे। भटेलिया Mukteshwar मार्ग से होते हुए ये सामने का व्यू है Mukteshwar से, जहाँ हम रुके हुए थे उसके सामने से ये व्यू पॉइंट था, जहाँ पर से पंचाचूली हिमालय रेंज साफ साफ देखी जा सकती है। Mukteshwar वैसे तो एक छोटा सा कस्बा है, लेकिन कुछ चीज़ें यहाँ पर जिनको हम टॉप साइट्स इन Mukteshwar बोल सकते हैं, उनमें चौली की जाली, Mukteshwar Dham temple, Mukteshwar Mahadev temple, Bhalugad fall और दूसरे वाटरफॉल वहाँ पर हैं। Mukteshwar में एडवेंचर गेम के तौर पर जिप लाइनिंग एक स्पोर्ट्स है, इसका, इसमें बच्चों ने इसका आनंद लिया। उसी का व्यू आप सामने देख रहे हैं अभी। काफ़ी रोमांचक था यह गेम एडवेंचर। वापसी में Mukteshwar से आ, हमारा प्लान दोबारा Bhimtal आने का था, क्योंकि बच्चों का प्लान था कि वहाँ पर पैराग्लाइडिंग किया जाए। इसलिए एक दिन Mukteshwar रुकने के बाद दू, दूसरे दिन सुबह का व्यू देखने के बाद, हिमालय का या राइजिंग सन देखने के बाद हम Mukteshwar से Bhimtal की तरफ चल पड़े। ये जिप लाइनिंग का एक विहंगम दृश्य है जिसको बच्चे कर रहे हैं। जिप लाइनिंग करने के बाद फिनिशिंग पॉइंट से ऊपर को आते हुए पूरा घूमने के बाद K M V N rest house में जाने से पहले पैदल एंजॉय करते हुए एंजॉयमेंट। ये हमारा गेस्ट हाउस है जिसमें हम रुके हुए थे। यहाँ पर एक चौली की जाली नाम से एक टूरिस्ट प्लेस है जिस पर लोग जाते हैं, जो भी Mukteshwar आता है यहाँ पर जाते हैं। और एक मंदिर है, मंदिर में जाने का ये पहाड़ी रास्ता घने जंगलों के बीच से। ये Mukteshwar जो रेस्ट हाउस था उसका रूम रूम का एक दृश्य है। रूम अलग अलग साइज और टैरिफ के हैं। जो मैक्सिमम टैरिफ वहाँ पर इस के एम वी एन के टूरिस्ट हाउस में है। Maximum four thousand two hundred से लेकर के टू थाउजेंड टू हंड्रेड तक के रूम यहाँ पर उपलब्ध हैं। रूम्स में लगभग सारी सुविधाएँ हैं और रेस्टोरेंट फैसिलिटी यहाँ पर अवेलेबल है। तो क्योंकि रेस्टोरेंट में ठंडा काफ़ी है इस इलाके में, तो रेस्टोरेंट में खाना वाना खाने की सुविधा वहीं पर उपलब्ध है। पूरा हिमालयन रेंज यहाँ से साफ साफ दृष्टिगोचर होता है, जिसका व्यू आपके सामने दिख रहा है वीडियो में। पंचाचूली रेंज।
ये कुमाऊं विकास निगम का टूरिस्ट हाउस है। यहीं रात को हमने विश्राम किया। सुबह ब्रेकफास्ट करके हमने यहाँ से वापसी शुरू की। ये सुबह का दृश्य है, काफ़ी ठंड थी, लेकिन मौसम एकदम साफ़ था। अब हम पैराग्लाइडिंग क्षेत्र में पहुँच चुके हैं। ये Bhimtal से कुछ ही दूरी पर है नौकुचिया ताल। वहाँ पर ये पैराग्लाइडिंग के कई इंस्टीट्यूट हैं, उनमें से एक इंस्टीट्यूट में हम गए जहाँ से हमने बच्चों ने पैराग्लाइडिंग एडवेंचर किया। पैराग्लाइडिंग के इक्विपमेंट पहनता हुआ उत्कर्ष। ये उड़ान की तैयारी शुरू हो गई है।
पूरे पैराग्लाइडिंग इक्विपमेंट इन प्लेस हैं अब। थोड़ी देर में उड़ान भरेगा। ये देखिए निकलने वाला, ये निकला उत्कर्ष। सामने नौकुचिया ताल दिख रहा है, पूरा वो इलाका Bhimtal का नौकुचिया ताल। काफ़ी देर तक हवा में सैर करने के बाद लैंड किया इसने। आसमान से पूरे इलाके का दृश्य का आनंद लिया और Bhimtal और नौकुचिया ताल से थोड़ी ही ऊपर पर इनका लैंडिंग ग्राउंड है। ये मुड़ा, ये लैंडिंग की तैयारी है। थोड़ी ही देर में अब ये लैंडिंग करेगा। ये लैंड होने वाला है और उत्कर्ष लैंड हो गया। अब अंकिता की बारी है। अंकु ने पूरा गियर पहन लिया है, बाय बाय कर रही है, अपने पैराग्लाइड को देख रही है, काफ़ी इंटरेस्टेड है।
पैराग्लाइडिंग के इंस्ट्रक्टर एक साथ में चलता है उड़ान में और बाकी तीन या चार लोग जो पैराग्लाइड को उड़ाते हैं वो पीछे रह जाते हैं। इलाका बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं किया गया है, बिल्कुल वही जंगल के बीच में ये स्थान बनाए हैं इन्होंने, अलग अलग वेन्यू बनाए हैं जहाँ पर से उड़ान भरते हैं। कुमाऊं मंडल विकास निगम को और अधिक सुविधा देनी चाहिए ताकि टूरिस्ट का और अधिक विकास ग्रोथ हो सके। हमको पूरी तैयारी के साथ उड़ान भरने के लिए अब रेडी है। ये उड़ गई हमको। अभी ये Bhimtal में नौकायन किया जा रहा है थोड़ा सा हम्म, हल्द्वानी वापस आने से पहले Bhimtal में फिर से एक बार नौकायन का आनंद लिया हम लोगों ने। उसी का ये दृश्य है।